नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और रात के समय नौ बज चुके हैं और आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का आज का एडिशन। यूपी के बाई इलेक्शन में जो कांग्रेस पार्टी पांच सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर चुकी थी, वो अब चुनावी मैदान से हट गई है। जी हां, हट गई है। तो महाराष्ट्र में भी विपक्षी गठबंधन में छब्बीस सीटों को लेकर पेच अभी तक फंसा हुआ है, लेकिन इस बीच बीजेपी ने गांधी परिवार पर बड़ा आरोप लगाया है कि बीजेपी का कहना है कि दलित होने के कारण मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष की बेइज्जती हुई है और उन्हें गेट के बाहर वेट करना पड़ा है। तो आज इन्हीं तमाम बड़े पॉलिटिकल मुद्दों पर जोरदार टक्कर होगी, चुनावी टक्कर होगी और इस चुनावी टक्कर में मेरे साथ कई मेहमान जुड़ेंगे। आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का थर्सडे एडिशन।
सीट शेयरिंग पर सियासी बाजीगरी ऐसी हुई कि कोई सब कुछ ले उड़ा तो कोई हाथ मलता रह गया और कोई उम्मीद से ज्यादा पा गया। कहां तो चर्चा थी कि शरद पवार की पार्टी सत्तर से कम सीटों पर चुनाव लड़ेगी, लेकिन फैसला होते होते सबको पचासी पचासी वाला फॉर्मूला तय हो गया। हालांकि छब्बीस सीटों पर अब भी खींचतान जारी है। महायुति खेमे में एक सौ बयासी सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान तो पहले ही हो चुका था और आज दिल्ली दरबार में बची हुई सीटों पर बड़ी बैठक हुई। लेकिन सबसे दिलचस्प सियासी खेल यूपी में हुआ। अखिलेश यादव ने कहा था कि उपचुनाव में सभी उम्मीदवार समाजवादी पार्टी के झंडे पर चुनाव लड़ेंगे। इसका सीधा मतलब था कि कांग्रेस यूपी का मैदान छोड़ चुकी है। लेकिन पार्टी की स्थिति ऐसी है कि बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस सिंबल और संगठन सबकी कुर्बानी को तैयार है।
प्रश्न अपने संगठन को या अपने पार्टी को बढ़ाने का नहीं है, बल्कि आज समय है संविधान को बचाने का। कांग्रेस पार्टी अपने उम्मीदवार नहीं उतारेगी, ना ही कांग्रेस पार्टी का कोई उम्मीदवार होगा और ना ही कांग्रेस पार्टी किसी दूसरे सिंबल पे लड़ने जाएगी।
और इनका जो है वो हमेशा गठबंधन के बीच में जो है वो इसी तरह का भौकाल रहा है, भरोसा नहीं रहा है।
इस पर तंज करते हुए पूर्व कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा कि कांग्रेस अपना दफ्तर और झंडा भी समाजवादी पार्टी को सौंप दे। लेकिन एक सियासी विवाद और चल रहा है। बीजेपी आरोप लगा रही है कि प्रियंका वाड्रा के नामांकन में दलित होने के कारण मल्लिकार्जुन खड़गे का अपमान हुआ, उन्हें दरवाजे पर खड़ा किया गया।
जिस कमरे में नामांकन हो रहा था उस कमरे के दरवाजे को बंद कर दिया जाए और एक व्यक्ति झांक रहा हो पीछे से, और वो व्यक्ति कोई और नहीं, मल्लिकार्जुन खड़गे जी थे, जो दलित समाज से आता है, पिछड़े समाज से आता है, उसका इस्तेमाल करते हैं।
पता नहीं क्यों ऐसे लीचड़ काम करते हैं, इस तरह की हरकतें करते हैं भाजपाई, ऐसा झूठ बोलते हैं जो तस्वीरों के साथ बिल्कुल इनका पर्दाफाश हो जाता है।
तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, सियासत में कौन सगा किसने ठगा।
तो आज की बड़ी चर्चा, आज की परिचर्चा इसी विषय पर, सियासत में किसने ठगा और कौन सगा। लेकिन सियासी ठगी का आज का विश्लेषण देखिए। पहला खेला, चर्चा थी कि शरद गुट सत्तर से कम और कांग्रेस और उद्धव गुट करीब सौ सौ सीटों पर चुनाव लड़ेगा, लेकिन कांग्रेस और उद्धव गुट का झगड़ा सुलझाने के लिए शरद राव पवार के दरबार में पहुँचे और वहाँ पर नतीजा क्या निकला वो दिलचस्प है। तीनों पचासी पचासी सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, छब्बीस सीटों पर अभी भी फैसला बाकी है। यानी शरद पवार ने पहले इंश्योर किया कि मेरी सीटें पचासी होनी चाहिए, बाकियों को मैं बाद में देखूँगा। दूसरा खेला, खेला नंबर दो, नौ सीटों पर उत्तर प्रदेश में उपचुनाव में कांग्रेस पचास पचास वाला फॉर्मूला चाह रही थी पहले, और उसके बाद एसपी ने पहले ही सात सीटें डिक्लेयर कर दी, तो कांग्रेस की उम्मीद पर पानी फिर गया। और उसके बाद अखिलेश राहुल से बातचीत के बाद कांग्रेस चुनावी मैदान से जो है वो पीछे हट गई है। अब कांग्रेस खुद कह रही है, कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि यूपी में कांग्रेस सिंबल संगठन सबकी कुर्बानी को तैयार है क्योंकि उसको संविधान को बचाना है, पार्टी बचेगी तो संविधान बचेगा। पॉइंट तो यह भी है। तीसरा खेला, प्रियंका वाड्रा के नामांकन में दरवाजे के बाहर से झांकते दिखे मल्लिकार्जुन खड़गे। यह तस्वीर बहुत इंपॉर्टेंट है। कांग्रेस के अध्यक्ष अध्यक्ष हैं, दलित चेहरा है और वो बाहर थे रेहान वाड्रा, रॉबर्ट वाड्रा और प्रियंका वाड्रा तो ऑब्वियसली वो पहली पंक्ति में बैठे थे, लेकिन जगह नहीं मिली खड़गे को और खड़गे खड़गे को बाहर इंतजार करना पड़ा और बाद में एंट्री होती है। इस पर बीजेपी बहुत सारे सवाल उठा रही है। बीजेपी बोली है कि दलित होने के चलते खड़गे का अपमान हुआ। नतीजा चुनाव में बीजेपी को इस एक बड़ा मुद्दा मिल गया है कि आज दलितों का अपमान कर रही है कांग्रेस। लेकिन आज का बड़ा प्रश्न, इस बार चुनावी डील में कांग्रेस को लाभ कम और हानि ज्यादा हुई है और इसका असर देखने को मिल रहा है। डॉक्टर अजय आलोक मेरे साथ इस चर्चा में हैं, उनका अभिनंदन है। संजय गुप्ता है मेरे साथ जो कि शिवसेना उबाठा के हैं यानी उद्धव गुट के हैं। अनुराग भदौरिया है मेरे साथ, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के हैं। विवेक श्रीवास्तव मेरे साथ हैं जो कि लेफ्ट के नेता हैं और कांग्रेस को लगातार आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन अपने दम पे नहीं, उनके दम पर।
जी नमस्कार।
मेरे साथ आचार्य प्रमोद कृष्णम है, बेहद खास मेहमान है, उनका अभिनंदन है। ये कल की पीठाधीश्वर हैं और अपनी विचारधारा के लिए जाने जाते हैं, इनका भी अभिनंदन है। हालाँकि कहते हैं कि जो संत महात्मा होते हैं, जो आचार्य होते हैं, उनको वो भविष्य वक्ता भी होते हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा था कि क्या हमारा झंडा भी उतरवाना चाहते हैं, हमारा दफ्तर भी बंद करना चाहते हैं।
और आज इनका ट्वीट आज की सुर्खियों में है, हेडलाइंस में है कि झंडा, डंडा और साथ ही साथ दफ्तर पे ताला लगाने की प्लानिंग कर ली है उत्तर प्रदेश में तो अनुराग भदौरिया की पार्टी ने। तो ये खेल क्या हुआ है इसकी हम बात करेंगे। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। इस चर्चा की मैं शुरुआत करता हूं और अनुराग भदौरिया, आज की चर्चा की शुरुआत आपसे करते हैं। 50 सेकंड का वक्त आपको देता हूं, आप तक आवाज आ रही है।
जी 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 जी।
तो मतलब आपने ये फैसला कर लिया है कि कांग्रेस की दुकान उत्तर प्रदेश में टेम्परेरी क्लोज्ड है बाय इलेक्शन के लिए।
देखिए देखिए पहले आपकी एक बात का जवाब दे दूं। आपने दो शब्दों का इस्तेमाल किया, एक ठगी, एक खेला। आज की डेट में देश की राजनीति में ठगी किसके साथ हुई? ठगी हुई निषाद पार्टी के साथ, ठगी हुई राजभर पार्टी के साथ, ठगी हुई अपना दल के साथ। बेचारा अपना सा मूले के निशा, निषाद जी चले आए, चार दिन वहां पे आ, दिल्ली में डेरा डाले रहे, उनको एक सीट भी नहीं मिली, बेचारे ठगे गए। उसके बाद खेला किसके साथ हुआ? खेला हो गया महाराष्ट्र में। अभी तक देखो मुख्यमंत्री को अभी बोलने को तैयार नहीं कि मुख्यमंत्री किसको बनाएगी एनडीए, अभी तक नहीं तैयार हो, खेला कर रही है अपने साथियों के साथ। और उत्तर प्रदेश में भी अपने सहयोगी दल के साथ उसने खेला कर दिया। जहां तक समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन का सवाल है, इंडिया गठबंधन और मजबूत है उत्तर प्रदेश के अंदर में, देश के अंदर में। राष्ट्र सर्वोपरि है, राष्ट्र को लेके राष्ट्र को बचाना सबसे बड़ा, किसी भी दल से, किसी व्यक्ति से, किसी के किसी भी पार्टी से राष्ट्र बड़ा होता है, संविधान बड़ा होता है, लोकतंत्र बड़ा है, उससे बचाना है। इस बचाने के लिए हम दोनों एक साथ मिलकर लड़ रहे हैं।
नहीं नहीं, एक एक सेकेंड, आपने बहुत बड़े बड़े शब्द को का इस्तेमाल किया, राष्ट्र, लोकतंत्र, संविधान।
अब स...
तेजपाल प्रताप यादव को चुनाव लड़वा के राष्ट्र बचाने की मुहिम चला रहे हैं आप। तेज प्रताप यादव को चुनाव लड़वाकर राष्ट्र बचाने की मुहिम चला रहे हैं।
अच्छा, तेज प्रताप यादव में क्या कमी जरा बता दीजिए।
नहीं सुनिए, अब बात को सुनिए। कांग्रेस कांग्रेस को एक भी सीट ना देकर राष्ट्र बचाने की मुहिम चला रहे हैं आप।
बिल्कुल हाँ, नहीं नहीं कमी बताइए, नहीं नहीं कमी बताइए, अरे कमी बताइए ना, क्या व्यक्ति नहीं है, इंसान नहीं है, दो हाथ पैर के नहीं, नहीं फिर क्यों, फिर क्यों?
नहीं, कमी तो आप में भी कोई नहीं है। आप में कमी क्या है? अरे आप में कमी क्या है?
अच्छा जवाब दे दूं फिर, नहीं तो आप बताओ ना क्या कमी है, आपसे पूछ रहा हूं, आपको क्या नहीं, आप बताइए क्या आपको उसमें उनमें कमी आई कि तेज प्रताप यादव, मतलब क्या आप बोलना चाहे मैं समझा नहीं।
हाँ बोलिए, बिल्कुल आप ही जवाब दीजिए। नहीं, बहुत शानदार इंसान है भाई, मैंने तो कमी की बात ही नहीं करी। मैंने तो आपसे प्रश्न पूछा कि राष्ट्र बचाना, तेज प्रताप यादव को टिकट देके राष्ट्र बचाना है, प्रियंका गांधी को वायनाड से सीट चुनाव लड़वा के राष्ट्र राष्ट्र बचाना है क्या?
तो, तो आप ही ने तो कहा तेज प्रताप यादव। हाँ।
आदित्य ठाकरे को चुनाव लड़वा के राष्ट्र बचाया जा रहा है? ये राष्ट्र बचाया जा रहा है?
तो ये बताइए, मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या सिंध, अच्छा तो क्या सिंधिया फैमिली को टिकट देके राष्ट्र बचाया जाता है?
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं भाई, आप कैसे पूछेंगे मुझसे मेरे कार्यक्रम के अंदर?
नहीं मैं आपसे नहीं, एक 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 नहीं, जवाब दे रहा हूं, जवाब ले लीजिए, जवाब लीजिए, अरे सर जवाब तो लीजिए, अरे जवाब तो लीजिए, अरे जवाब तो लीजिए, पत्रकार छोड़िए, अरे जब, अरे मैं जवाब दे रहा हूं, जवाब दे रहा हूं, अरे जवाब दे रहा हूं, अरे जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए, जवाब ले लीजिए ना, अरे सर जवाब दे रहा हूं मैं, मैं पत्रकारिता, अरे जवाब
मैं अनुराग भाई, अनुराग भाई, जिस आप अगले जन्म में पत्रकार बन जाइएगा, अगले जन्म में पत्रकार बन जाइएगा और सवाल पूछेगा। अभी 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 अधिकार मेरा है और वो अधिकार, उस उस अधिकार का मुझे पालन करने दीजिए। आपसे एक अनुराग अनुराग भाई, इत्मीनान से आप आप तो या तो आप आप बोलते बीच में बहुत है। मैं पूछ रहा हूं कि ये राष्ट्र कैसे बचाया जा रहा है? जी
मैं बता रहा हूं, क्या सिंधिया फैमिली को टिकट देकर राष्ट्र बचाया जाता है, या अपना दल के साथ जो परिवारवादी पार्टी जिसको आप कहते हैं उनके साथ मिलकर परिवार बचाया, राष्ट्र बचाया जाता है, या राजभर पार्टी या निषाद पार्टी या शिवसेना पार्टी या एनसीपी पार्टी के साथ मिलकर बीजेपी राष्ट्र बचाती है, या राजनाथ सिंह के बेटे को देकर टिकट देकर यहाँ पे राष्ट्र बचाती है, या अनुराग ठाकुर को एमपी बना के जिनके पिताजी चीफ मिनिस्टर थे राष्ट्र बचाना चाहती है। सवाल ये नहीं है, सवाल ये है राष्ट्र मतलब क्या होता है? राष्ट्र मतलब होता है जहां पे महिलाएं सुरक्षित हों, जहां पे सभी को रोजगार मिले, देश उन्नति की तरफ बढ़े।
सर राष्ट्र का मतलब भारत होता है, राष्ट्र का मतलब भारत होता है।
जिस अब मैं बोल तो रहा हूं, अब पूरा बोलने तो दोगे, फिर लास्ट में मैं बोलूंगा Bharat, बोलने ही नहीं देते हो आप, तो दिक्कत ये है।
अब आपने बोल दिया अपनी बात को। Doctor doctor okay Anurag Bhadauria, you made your point. Doctor Ajay Alok, doctor Ajay Alok, ये राष्ट्र बचाने की मुहिम है, इसीलिए राष्ट्र बचाने की मुहिम में कांग्रेस के दफ्तर पर टेम्परेरी ताला लगाया गया है। टेम्परेरी है ये, लेकिन हम साथ साथ हैं। इसमें थोड़ा थोड़ा हम आपके हैं कौन भी है, लेकिन हम साथ साथ हैं।
देखिए अमीश जी, देखिए अमीश जी, हमारी पार्टी वैसे लोगों में से है जो राष्ट्र बचाती नहीं और राष्ट्र के लिए अपने सर्वोच्च न्यौछावर कर देती है, चाहे जान भी हो। एक तुच्छ जान के आगे राष्ट्र की कोई कीमत नहीं होती है। अखिलेश यादव में मादा होगा अकेले राष्ट्र बचाने का, इसलिए लोग ऐसी बातें कर रहे हैं। दो तीन बातों से एक बात शुरू करता हूँ। राजनीति में चतुरता अच्छी चीज़ है। चतुरता थोड़ी आगे बढ़ती है ना तो कुटिलता आती है, और कुटिलता थोड़ी आगे आती है तो बेहयाई आ जाती है। इन तीनों को मिला दीजिए तो बन जाती है चतुर राजनीतिज्ञ। तो ये लोग तो चतुर राजनीतिक हो गए, इसलिए हमारी पार्टी ने ऑफिशियल काउंटर हेड पे लिखा कि ठग ने महाठग को ठग लिया। अब सबसे बात है कि ठग अब कह रहा है कि बाकी लोग दूसरे के साथ ठगी कर रहे हैं। अरे हम तो बधाई देते हैं अखिलेश यादव को कि पहली बार उन्होंने ऐसा काम किया जिसके देश में उनका नाम लिखा जाएगा कि कांग्रेस पार्टी को अपनी शर्तों पे समर्थन करवा के नौ की नौ सीट पे हाथ जोड़ने पे मजबूर कर दिया। ये बधाई हो अखिलेश जी, ये अखिलेश जी कर सकते थे। अब तो कांग्रेस पार्टी जाने उसका अस्तित्व क्या है नहीं है, लेकिन चतुरता, कुटिलता और बेहयाई तीनों अखिलेश यादव में आज पूरी तरह से समाई और उसका प्रदर्शन अनुराग भदौरिया बहुत अच्छा से टीवी स्क्रीन पे कर रहे हैं और उसको तमाम एंगल दे रहे हैं, राष्ट्र बचाना, फलाना करना, ढिमकाना करना।
देखिए ये गलत बात है, गलत है, नहीं नहीं देखो असंवैधानिक, असंवैधानिक शब्दों का उपयोग हो रहा है, असंवैधानिक शब्दों का मैं इंटर, नहीं नहीं मैं, मैं इंटरप्ट करूंगा।
अरे बहुत अच्छा भैया, मैं तो तारीफ कर रहा हूँ, क्यों छेड़ रहे हो बीच में, क्यों बोल रहे हो?
कोई व्यक्ति किसी भी एक राष्ट्रीय
अरे
एक एक सेकंड, आप
नेता को इस तरह
भैया मैं तो आपकी
अपनी अपनी
की भाषा का इस्तेमाल
तारीफ कर रहा हूँ
टर्न पे बोलेंगे, अपनी अपनी टर्न पे बोलेंगे।
कर सकता है क्या?
अनुराग ऑडियो डाउन करिए, जिसका मैं ऑडियो बोलूं उसी का ऑडियो खोलेगा PCR, strictly and please follow it, okay.
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
और जिसको मैं बोलूं वही बोले। Doctor Ajay Alok, 20 seconds make your point.
भाई, मैं तो मैं तो तारीफ कर रहा हूं, मैं तो कोई बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं तो अखिलेश जी को बधाई भी दे रहा हूं। अब आते हैं महाराष्ट्र चुनाव पे। अब महाराष्ट्र चुनाव पे इन्होंने सात कैंडिडेट घोषित कर दिए हैं, बोलते हैं पाँच बारह सीट चाहिए। अब क्या करेगी कांग्रेस, क्या करेगी शरद पवार, क्या करेंगे ठाकरे साहब, ये वो लोग जाने, हमें हमें क्या मतलब है। हम तो ना तीन में है, तेरह में है। एक सौ बिरासी सीटों पे हमने उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिए हैं, मजबूत के साथ हम लोग अपनी लाइन लंबी, लकीर लंबी खींचने के लिए आगे बढ़े हैं। 200 प्लस सीट हम लोग जीतेंगे, इसमें हमें कोई शक का शुबा ही नहीं है। यहाँ पे सियासत की बात नहीं है, यहाँ सियासत में दो बेसिक फर्क समझिए। एक दल है सहमति का दल, एक दल है जिसमें कोई विवाद नहीं है, ना सीट शेयरिंग पे, ना सीटों के नंबर्स पे, ना मुख्यमंत्री के चेहरे पे, आज तक आपने कोई विवाद नहीं सुना होगा। उस गठबंधन का नाम है महायुति। आइए महाविकास अघाड़ी, जिसको मैं कहता हूं न चक्के पे चक्का न चक्के में गाड़ी, कुछ अगाड़ी कुछ पिछाड़ी, ये हाल है इनका महागाड़ी का। तो ये महाअघाड़ी वाले ना सीट शेयरिंग कर पाएंगे, ना ये मुख्यमंत्री का चेहरा तय कर पाएंगे, और लास्ट में कहेंगे फ्रेंडली फाइट, यानी
ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, you made your point. Okay Anurag Bhadauria, Anurag Bhadauria 30 second.
जी
खूनी मुकाबला।
Okay, friendly fight. क्या क्या समाजवादी पार्टी अघाड़ी का पार्ट है महाराष्ट्र में?
देखिए भारतीय देख
यस और नो आज की तारीख के अंदर, और संभल के बोलिएगा ये बात। क्या महाराष्ट्र विकास अघाड़ी का पार्ट है समाजवादी पार्टी आज की तारीख में?
बिल्कुल देखिए देखिए मैं मैं अच्छा तीस सेकंड दीजिए ना, पंद्रह सेकंड उधर पंद्रह सेकंड इधर।
जी तीस सेकंड दिए।
इन्होंने इन्होंने एक बात कही बहुत, मैं कह रहा हूं कि मैं, मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के पास तो कैंडिडेट ही नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर में। ये दूरबीन लेके खोज रहे हैं इनके प्रवक्ता टीवी चैनलों पे दूरबीन लेके कि कहीं हमें कैंडिडेट मिल जाए, तो बड़ी मुश्किल से आज एक कैंडिडेट, सात कैंडिडेट इन्होंने अनाउंस किया, अभी एक दूसरा आठवां किया है जब कल नॉमिनेशन होने वाला है। और कहां कहां से कैंडिडेट लाए, उधार मांग मांग के इधर उधर से जुगाड़ बनाए हैं। जुगाड़ के कैंडिडेट कितने कित, क्या चुनाव लड़ रहे हो, आपके कैंडिडेट तक तो है नहीं, उसमें सर फुटौवल है अभी, तो आप दूसरों की बातें कर रहे हो। दूसरी बात, हम हम महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन मिलकर चुनाव लड़ रहा है, मैं फिर डंके की चोट पे कह रहा हूं, हम उत्तर प्रदेश में मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और हम महाराष्ट्र में मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि हमारा मकसद राष्ट्र है।
ये कैसा मिलान है? ओके ओके आचार्य प्रमोद कृष्णम, ये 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 कैसा प्रेम प्रसंग है जिसके अंदर जिसके अंदर प्रेमी, जो एक प्रेमी है, एक ये कैसा प्रेम प्रसंग है?
सुनिए मेरी बात, नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड और, एक सेकंड और, एक सेकंड और, एक सेकंड और, एक सेकंड और।
वैसे आप पीठाधीश्वर हैं, आचार्य हैं, तो आपसे ये प्रेम प्रसंगों की बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये कैसा प्रेम प्रसंग है जिस प्रेम प्रसंग में प्रेमी प्रेमिका की को कह रहा है कि मैं विवाह तो तेरे साथ ही कर रहा हूं, लेकिन अभी रहूंगा किसी और के साथ, अभी तू कमरे में बंद हो जा।
तो अमीश देवगन, ये सब जो बातें हो रही हैं, ये बातें करने में अच्छी लगती हैं, लेकिन इसको मैं अगर सीधे सीधे कहूँ तो ये एक राजनीतिक दल का दिवालियापन है और ये कांग्रेस पार्टी के नेताओं का अकल का भट्टा बैठ गया है। कांग्रेस की बर्बादी का जो सब, जो कांग्रेस की बर्बादी का सिलसिला शुरू हुआ था और उसमें ये आखिरी कील साबित होगा। और इसमें अखिलेश यादव जी गेनर हैं, इसमें तो सोचने में कोई रॉकेट साइंस है नहीं। अमीश देवगन जी, अगर अखिलेश यादव जी के सामने कोई पार्टी कहती है कि हम आपके प्रति शरणागत हैं, आपके प्रति हम समर्पित समर्पित हो जाते हैं, तो वो अखिलेश यादव को थोड़ी बुरा लगेगा। अखिलेश जी को तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सवाल कांग्रेस का है।
लेकिन उनकी, लेकिन अभी अखिलेश यादव हो या अनुराग भदौरिया हो, ये कह रहे हैं कि हमारी दोस्ती पक्की है।
कांग्रेस पार्टी जहां पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, नहीं, अनुराग भदौरिया जी तो अब अगर मान लीजिएगा अनुराग भदौरिया जी से कोई <clears throat> कुछ ले ही नहीं रहा है, उन्हें दे ही दे रहा, तो अनुराग भदौरिया जी का तो ये फर्ज बनता है कहना कि भाई हमारी दोस्ती पक्की है।
जी।
ये तो राहुल गांधी की बेवकूफ़ी है, ये तो राहुल जी का बेवकूफ़ी भरा निर्णय है। राहुल गांधी जी ने उस प्रदेश को, जो प्रदेश पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी जी की कर्मस्थली रहा है, जो प्रदेश उत्तर प्रदेश जिसने देश को राजनीतिक दिशा देने का काम किया है, वो प्रदेश जो उनके परिवार और विरासत की एक कर्मभूमि रहा है, उस प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का पिंडदान कर दिया, कांग्रेस पार्टी को खत्म कर दिया। ना उनका झंडा रहेगा कहीं, ना डंडा है, ना झंडा है, ना निशान है, ना कोई, तो कार्यकर्ता क्या करेगा? लाखों कार्यकर्ताओं के दिल को आज उन्होंने तोड़ दिया।
जी।
अब सवाल इस बात का है कि अगर कोई अपने घर में आग लगाकर ये कहे कि मैं तो इसमें रोशनी में किताब पढ़ना चाहता हूँ, तो फिर वो कांग्रेस को मुबारक हो। और कांग्रेस पार्टी ने आज ये फैसला जो लिया है, मैं आपको कहना चाहता हूँ अमीश देवगन, इस देश में नहीं पूरी दुनिया में कोई पॉलिटिकल पार्टी का लीडर ये फैसला नहीं कर सकता था जो फैसला राहुल गांधी जी ने किया है। ये इतिहास के पन्नों में उनकी एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी भरा फैसला कहा जाएगा।
नहीं, अविनाश पांडे तो बड़े गर्व से कह रहे हैं कि हमारे लिए पार्टी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिंबल इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए लोकतंत्र इंपॉर्टेंट है।
और आपको मैं याद, देखिए वो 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 और इसके अलावा क्या कह सकते हैं, वो क्या कह सकते हैं? राहुल गांधी के सामने वहाँ राहुल गांधी जी का जो एक पूरा पूरा गोल है, उनकी जो चौकड़ी है, उसके सामने कोई क्या बोल सकता है? फैसला तो राहुल गांधी करते हैं। खड़गे जी अध्यक्ष हैं, लेकिन वो क्या कहेंगे? आप खड़गे जी का वीडियो दिखा रहे थे कि वो नॉमिनेशन में बाहर से झांक रहे थे।
एक लाइन ऐड करना
खड़गे जी बाहर से झांक रहे थे, उनकी हैसियत क्या है कांग्रेस में? कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, उनकी स्थिति क्या है? ये तो वायनाड के नॉमिनेशन में दिख गई। और इसीलिए अमीश देवगन दिग्विजय सिंह जी ने चुनाव लड़ने का फैसला किया था उस समय, और मैं उनका प्रस्तावक बना था। दिग्विजय सिंह जी के चुनाव लड़ने को रोकने के लिए पूरा गैंग एक्टिव हो गया था, क्योंकि इन्हें मालूम था कि अगर दिग्विजय सिंह जी अध्यक्ष हो गए तो वो राहुल गांधी जी के नौकरों की नौकरी नहीं करेंगे। तो इन्हें एक ऐसा अध्यक्ष चाहिए था जिसे गेट के बाहर बैठा सकते हैं, जो गेट के बाहर बैठा दो या खड़ा कर दो, अंदर बुला लो। तो ये खड़गे जी का अपमान है, मगर खड़गे जी इस अपमान को सहकर भी
नहीं, अभी तो कांग्रेस को गेट के बाहर कर दिया यूपी के ना। ओके, अभी तो कांग्रेस को गेट के बाहर कर दिया।
नहीं, अगर खड़गे जी की जगह
विवेक, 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 जो कांग्रेस को गेट से बाहर किया है,
अमीश देवगन जी
मैं एक लाइन ऐड करना,
एक सेकंड,
नहीं,
एक लाइन, एक
एक सेकंड, विवेक, जो
दस
लाइन ऐड करना चाहता
कांग्रेस को गेट से
सेकंड तो दे दो
हूं मैं, एक लाइन।
बाहर, जी बोलिए, बोलिए आचार्य जी, कंप्लीट योरसेल्फ, कंप्लीट योरसेल्फ आचार्य जी।
विवेक, विवेक जी दस सेकंड, दस सेकंड दे दो, पांच सेकंड। खड़गे जी की जगह अगर अगर अमीश देवगन, अमीश देवगन अगर मल्लिकार्जुन खड़गे जी की जगह कोई और अध्यक्ष होता तो वो इस्तीफा दे करके वापस आ जाता, लेकिन खड़गे जी का जो अपमान हुआ है उसे अपमान को सहकर भी वो वहां है। तो ये कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को मुबारक हो, लेकिन जो उत्तर प्रदेश के करोड़ों कार्यकर्ताओं का आज दिल टूटा है और उनको जबरदस्ती समाजवादी पार्टी के प्रति नतमस्तक होने के का फैसला सुनाया गया है, इसको इतिहास में बेवकूफ़ी भरा फैसला ये दर्ज होगा। और कांग्रेस पार्टी, जो कांग्रेस डेढ़ सौ साल पुरानी पार्टी है, उत्तर प्रदेश में उसके ताबूत में आखिरी कील ठोकने का काम अगर किसी ने किया है तो राहुल गांधी जी ने किया है।
कई कई पीएम कई पीएम कांग्रेस के, कांग्रेस पार्टी के जो कई पीएम रहे वो उत्तर प्रदेश से ही सांसद रहे हैं। ओके विवेक, ये जो कांग्रेस को दरवाजे से बाहर कर दिया गया है उत्तर प्रदेश के,
डेफिनेटली, डेफिनेटली ये तो चाहते ही थे ये। मैंने आपके शो में भी कहा था कि विवेक जी
बिल्कुल आपने आपने बिल्कुल
नहीं, मैं मैं
हमारी पार्टी को
बिल्कुल आपने कहा था।
बता रहा हूं ना आचार्य जी, आचा
बर्बाद करना चाहते हैं जब मैं कांग्रेस के साथ था।
विवेक विवेक
नहीं नहीं सुनिए, अब आप आ, इनके दिल में क्रोध बहुत ज्यादा है।
मैंने तो विवेक जी से कहा था कि विवेक जी आप क्यों कांग्रेस को बर्बाद करना चाहते हो।
नहीं नहीं, अब हमारी वजह से तो सीटें बढ़ गई इस बार लोकसभा में। आचार्य जी, आप समाजवादी पार्टी के प्रति जो गुस्सा था अब वो और बढ़ गया आज आपका। बर्क साहब जो अब नहीं रहे उनके प्रति जो गुस्सा था वो आज और ज्यादा बढ़ गया। अब गुस्सा ही गुस्सा, गुस्सा ही गुस्सा, तो थोड़ा आप अपने क्रोध को शांत करिए। देखिए, इस बात को समझिए कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने मिलकर के उत्तर प्रदेश में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया।
मैं तो मुस्कुरा रहा हूं विवेक जी, मैं कहां गुस्सा हो रहा हूं। लेकिन एक बात बताइए, कांग्रेस पार्टी ने अपने आप को जो समाजवादी पार्टी के प्रति समर्पित किया है, समाजवाद, समाजवादी पार्टी के चरणों में अपना सर रख दिया है, और ऐसा किसी, नहीं नहीं विवेक जी मुझे बताइए, विवेक जी किसी देश में, देश के किसी राज्य में किसी नेता ने यह फैसला आज तक लिया है?
नहीं नहीं, मैं, अरे वो, हाँ नहीं, बिल्कुल नहीं किया है। देखिए, ये, ये पॉलिटिकल एनालिसिस गलत है। आप सुने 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 जी, हाँ,
देश के राज्य, किसी राज्य के किसी नेता ने, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने आज तक यह फैसला लिया है?
कितना बड़ा दिल है राहुल गांधी का, आप ये सोचिए। आप धार्मिक, सुनिए सुनिए, आप सुनिए, आप तो आध्यात्मिक आदमी हैं।
जी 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 अच्छा आचार्य जी, विवेक विवेक कुछ कह रहे फोर्टी सेकंड्स के लिए।
हाँ, अब आप, अब आप तो आध्यात्मिक आदमी हैं, आपसे मैं आध्यात्म की उम्मीद करता हूं।
मैं सुन रहा हूं।
आपको तो अप्रिशिएट करना चाहिए आज राहुल गांधी के बड़े दिल को। उन्होंने अखिलेश से बात करी, दोनों ने विनेबिलिटी पे डिस्कशन आज किया है। हमारे भी सूत्र हैं, हम भी बात करते हैं, हमें भी पता है। विनेबिलिटी पे डिस्कशन किया कि ये जो इतनी बड़ी टैली 2024 में उत्तर प्रदेश से हम दोनों भाई मिलकर के लाए थे, उसको आगे कैसे बढ़ाएं। तो विनेबिलिटी के हिसाब से राहुल ने बोला okay you take it and go ahead, और जीतते हैं जिससे हमारी टैली लोकसभा में और बढ़े। आप बार-बार जो बयान आ रहे हैं दोनों तरफ से उसको सुन नहीं रहे हैं। वो कह रहे हैं बाबा तुम जीतो हम जीते, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। बीजेपी के खिलाफ टैली कैसे बढ़ेगी ये इंपॉर्टेंट है। और ये आपको मानना पड़ेगा कांग्रेस का रिसरक्शन 2024 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश, जिसको आपने सही कहा, वहां से राजनीति देश की डिसाइड होती है, वापस आ गया है। They are back on track.
तो ये एक आध कदम पीछे रखने को अगर आप ये सोच रहे हैं कि कांग्रेस ने सरेंडर कर दिया, ये गलत सोच है।
नहीं तो कांग्रेस बड़ा दिल फिर महाराष्ट्र में भी दिखा दे, उद्धव ठाकरे को तो सीएम नहीं मान रहे।
हरियाणा में आप ही आरोप लगाते हैं कि साहब किसी से गठबंधन नहीं किया।
तो जब अखिलेश के जैसा बोला, जैसे सपा के आगे सरेंडर कराए, वैसे उद्धव ठाकरे को सीएम पद का उम्मीदवार घोषित कर दे।
नहीं नहीं, आप सुनिए सुनिए, महाराष्ट्र में, हाँ जी हाँ नहीं, इसको देखिए, पहले तो हाँ सरेंडर शब्द सही नहीं है।
ओके, एक सेकंड, एक सेकंड। अच्छा अच्छा, Acharya ji, Acharya ji, then Sanjay Gupta, Sanjay Gupta also has a demand.
हाँ
Acharya, Acharya, Acharya Pramod Krishnam, make your point.
Amish ji, Amit ji, जो विवेक, जो विवेक श्रीवास्तव बोल रहे हैं, जो विवेक श्रीवास्तव कह रहे हैं, मैं उन्हीं की बात मान लेता हूं। तो फिर मैं ये कह रहा हूं कि जब, जब आप ये कह रहे हैं तो फिर ये, ये, ये जो दफ्तर खोल रखा है इसे बंद कर दो, कांग्रेस पार्टी का मर्जर कर दो। अगर दिल इतना बड़ा, इसको आप बड़ा दिल कहेंगे तो थोड़ा बड़ा दिल और कर दो, थोड़ा इस दिल को और बड़ा कर दो।
नहीं, क्यों बंद करें भाई? भाई आगे और हजारों चुनाव आने हैं, नौ सीटों का ही तो मामला है अभी। नहीं नहीं नहीं, आपको क्या आप नहीं मानते कि 2024 के चुनाव में सपा की मदद से कांग्रेस का रिसरक्शन हुआ?
और विवेक श्रीवास्तव जी, मैं आपसे एक बात कहूं, आपने उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का बंटाधार करा दिया।
क्या हम नहीं मानेंगे कि कांग्रेस कांग्रेस की वापस एंट्री हुई है जबरदस्त तरीके से 2024 में?
नहीं, मैं तो विवेक जी मेरी बात तो सुनो बड़े, नहीं नहीं विवेक जी मैं
ठीक है, ठीक है, विवेक को
वो ग्राफ
आपसे लड़ना नहीं चाहता,
डाउन। ओके आचार्य जी 30
जिसको सबने राइट ऑफ कर
मैं
सेकंड,
दिया था।
तो विवेक जी मैं आपसे, हाँ विवेक जी मैं आपसे लड़ना नहीं चाहता, मैं तो आपकी प्रशंसा करना चाहता हूं कि आपने क्या, क्या खेल किया
आचार्य जी 30 सेकंड, विवेक जी, आचार्य जी,
जी
कि इतनी पुरानी पार्टी को समाजवादी पार्टी के सामने इतना नतमस्तक करा दिया कि उसका झंडा गायब, डंडा गायब, निशान गायब। अब, अब मैं आपसे एक निवेदन और करना चाहता हूं कि जो काम उत्तर प्रदेश में आपने किया है तो राहुल गांधी जी से कहिए थोड़ा दिल और बड़ा करें। ये जो कांग्रेस का दफ्तर है 24 अकबर रोड, इस पे भी साइकिल का झंडा लगवा दो तो फिर दिल पूरा बड़ा हो जाएगा और मैं आपको बधाई दूंगा।
ओके, अनुराग, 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 अनुराग कुछ कहना चाहते हैं।
देखिए, आप आरोप लगाते लगा, अच्छा ठीक,
देखिए
अनुराग कुछ कहना चाहते हैं।
देखिए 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 भारत,
अनुराग, अनुराग, ये साइकिल का, साइकिल का झंडा लगेगा 24 अकबर रोड पर।
अरे अनुराग जी क्या कहेंगे, उनके तो पांचों उंगली घी में सर कढ़ाई में भाई।
अब मैं बोल लूं, अच्छा मुझे नहीं, मुझे टोकिएगा नहीं, मुझे बोलने दीजिए।
वो अनुराग जी का तो पांचों उंगली घी में सर कढ़ाई में, इतनी बड़ी पार्टी उनके सामने नतमस्तक हो गई है, तो अनुराग भदौरिया जी की तो दिवाली से पहले दिवाली बन गई।
देखिए अरे सुन तो लीजिए, बीजेपी की बीजे, अरे सुन, अच्छा सर सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए सर, अरे सुन तो लीजिए। सवाल हो गया भारतीय जनता पार्टी की परेशानी देखिए आप। अगर यही मामला ऐसा होता कि कांग्रेस दो सीट पे लड़ रही होती, ये देखिए कांग्रेस को मात्र दो सीटें मिली हैं, इतनी बड़ी पार्टी इसको दो सीटें दी गई हैं, अगर साथ मिलके लड़ रहे हैं, ये देखिए कांग्रेस का झंडा का क्या हो गया, ये देखिए समाज, अरे भाई हर बात का बतंगड़ बनाना है। और पांच सीट पे अगर बाई चांस ऐसा हो रहा होता क्या कहते, देखिए पांच सीटें दे दी, देखिए समाज, अरे क्या कर रहा है, नाटक चल रहा है क्या इस देश के अंदर में? अरे भाई देश के लिए लड़ा, लड़ रहे हैं हम लोग, हम, हम मिलके एक राष्ट्र को बचाने की बात हो रही है। आप कभी उनके अंदर में झांकिए जो मां परेशान है जिसका बच्चा बेरोजगार, कभी आपने देखा है उसको? कभी किसान को करवटें पलटते देखा है रात में कि किसे करवटें पलटता है कि उसकी एमएसपी गारंटी नहीं है, कि उस, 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 उसको अपनी लागत का मूल्य नहीं मिल रहा है? कभी आपने देखा किसी बाप को कि अपनी बेटी को पढ़ा नहीं पा रहा है, परेशानी देखी कि किस तरह से एक यहाँ ये पुलिस में भर्ती बेटी, पुलिस में अगर वो पुलिस में काम कर रही है, उसके साथ अन्याय हो जा रहा है, कभी आपने देखा ये?
अच्छा, आप कितने, एक सेकंड अनुराग, अनुराग, आप कितने किसानों को देखकर आए हैं करवटे पलटते हुए? आप कितने किसानों को देख के आए हैं करवटे पलटते हुए?
अरे भैया हिंदुस्तान में सुन लीजिए, मेरी बात सुनिए,
करवट पलटते हुए देखा है। हम राष्ट्र बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम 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 देखिए ये ए फॉर एप्पल बातें हैं, हम ये ए फॉर एप्पल बातें हैं।
सुन तो लीजिए, बोलने दीजिए, बोल तीस सेकंड दीजिए, तीस सेकंड दीजिए, तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड दे दीजिए,
देखिए आपको सफलता मिली 2024 के लोकसभा चुनाव में, वो वो उसके वो आप उसकी उसकी तारीफ है आपकी, आपने एक अच्छा चुनाव लड़ा। बीजेपी के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा चला कि बीजेपी जो है अगर आएगी तो आरक्षण को समाप्त कर देगी, उसको बल मिला और उसकी वजह से सपा का वोट शेयर और सीटें दोनों बढ़ के आई।
तीस सेकंड, तीस सेकंड,
पॉइंट ये है, ये किसान के करवट बदलने की बात, मां के अंदर झांकने की बात, मैं पूछ रहा हूं कि कांग्रेस की कांग्रेस को बार बार कहा जा रहा है कि बड़ा दिल, बड़ा दिल, बड़ा दिल।
तीस सेकंड दे दो, तीस सेकंड, तीस सेकंड,
संजय गुप्ता के दिल से कोई पूछे कि कांग्रेस का बड़ा दिल कितना बड़ा दिल है? क्या कांग्रेस को बड़ा दिल दिखाना चाहिए, नहीं दिखाना चाहिए महाराष्ट्र के अंदर भी? फिर आप लोगों के साथ आपको एक सीट तो दी नहीं है अभी तक।
अच्छा तीस सेकंड दे दें, तीस सेकंड मिलेगा, तीस सेकंड, तीस सेकंड, तीस सेकंड बोल लूं, तीस सेकंड अमीश जी।
जी
देखिए देखिए सवाल ये नहीं अमीश जी, सवाल ये मैं आपको सच बता रहा हूं, आजकल माहौल कैसा हो गया है। अगर कोई मुझसे पूछता है तो मैं कहता मैं सोच रहा था। अरे सोच रहे थे, क्या सोच रहे थे बताइए, बताइए क्या सोच रहे थे आप? आप गठबंधन तोड़ना चाहते हैं? नहीं, मैं सोच रहा था आजकल देश में नफरत, नफरत, नफरत सोच रहे थे। अरे बताइए भदौरिया जी, मैंने कि नफरत नहीं भाई, नफरत की राजनीति ज्यादा होगी भाई, समझा भाई, भाईगिरी चलेगी, भाईगिरी नहीं चलेगी भाई, आप भाईगिरी बंद, दादागिरी बंद, आप नहीं नहीं आप भाई साहबगिरी चलेगी।
नहीं, आपको आप जिनके साथ बैठते होंगे वो समझदार नहीं होंगे। ओके, आप जिनके साथ बैठते होंगे वो समझदार नहीं होंगे। Okay okay Ajay Alok, doctor Ajay Alok, you made your point.
कमाल हो गया भाई, मतलब कुछ भी बोलो हर बात पकड़ ली जाती है, बोलना मुश्किल है, अपनी बात कहना मुश्किल है, कैसे अपनी बात
Okay doctor Ajay Alok, नहीं नहीं, सब कुछ तो कह रहे हैं आप,
बिना मतलब
कहेगा कोई भाई, हर बात पकड़ ली जाएगी, पूरा शब्द ही नहीं बोला, बोलने का मौका मिलता भाई, क्या हो गया मुझे समझ
सब कुछ तो कर रहे हैं आप। ओके जी जी, okay okay, you made your point, audio down. Okay doctor Ajay Alok,
Amit ji, Acharya ji भी समझेंगे कि थेथर के पेड़ पे लाठी बजाना व्यर्थ होता है, अपनी ऊर्जा नष्ट होती है, थेथरों को कुछ समझ में नहीं आता है। आपके स्क्रीन पे भी कुछ ऐसा हो रहा है, कोई समझे उमझेगा नहीं। आचार्य जी को बस दो बात याद दिलाना चाहता हूँ, जहाँ पे मैं उनको चाहता हूँ कि अपने आप को करेक्ट करें।
किया आप थेतर क्या भाषा शैली है, यही संस्कार बीजेपी के हैं क्या?
पहला, उन्होंने कहा कांग्रेस के करोड़ों कार्यकर्ता उत्तर प्रदेश में निराश हो गए होंगे। कांग्रेस में कांग्रेस में कांग्रेस में कांग्रेस में 1990 के बाद कभी करोड़ों कार्यकर्ता नहीं रहे, लाखों में हो जाए यही बहुत अच्छी है।
ये ये बीजेपी की भाषा शैली है क्या?
एक मिनट भाई, बीच में मत बोलिए ना, कि आपके बीच में नहीं बोला था मैं, आप अपने पे क्यों ले रहे हैं?
वो कह रहे हैं कि थेथर
मैंने
नहीं नहीं ऐसी भाषा
शब्द नहीं, अनुराग
आपको तो थेथर नहीं कहा, अपने पे
इस्तेमाल मत कीजिए, हिंदुस्तान
भदौरिया कह रहे हैं
ले लिया आपने।
में लोग टीवी घर में बैठ के देखते हैं, आप बेहा वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप
थेथर शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। हम
अरे भाई तो थेथर में उनको थोड़ी ना बोला, अपने पे लेने के लिए कौन बोल रहा है?
थेथरी वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, लोग घर में टीवी देखते हैं, टीवी बंद कर देंगे, ऐसी भाषा का इस्तेमाल करते हो आप।
पांच लोग और बैठे हुए हैं पैनल में, रिएक्शन उन्हीं को हो रहा है।
लोग परिवार के साथ देखते हैं, ये नंबर वन चैनल है आर पार, और आर पार में कैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं आप?
एक मिनट, रिएक्शन उन्हीं को हो रहा है। गजब हालत रमेश जी, ये ऐसे चिल्लाते रहेंगे, इनको लगता है ये ज्यादा चिल्लाते हैं तो लोग इनको ज्यादा सुनते हैं।
बेहया शब्द कोई इस्तेमाल करता है क्या? कोई सम्मानित व्यक्ति इस्तेमाल करता है क्या? जरा बताइए आप, कैसी बातें करते हैं?
एक मिनट, इनको जरा मैं बोल लूं अपनी बात,
भाषा तो अच्छी इस्तेमाल कर लो,
ठीक
मैं अपनी बात बोल
नहीं कुछ
है, एक विरोध दर्ज
लूं, ये शांत रहेंगे
देश की उन्नति कर रहे हो तो भाषा
कराया है, वो कह रहे थे ओके ठीक है,
या नहीं?
अच्छी कर लो, कम से कम लोग
Anurag Anurag
आप ऐसे ही चिल्लाते रहिए।
घर में बैठ के देखते हैं बच्चों के साथ।
Anurag point taken, Anurag point taken, audio down, audio taken. वो कह रहे थेथर शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। अजय आलोक,
नहीं, थेथर कोई अनपाल थेथर कोई अनपार्लियामेंट्री शब्द नहीं है। दूसरा बात कि मैंने इनका नाम लेके इनको थेथर नहीं बोला, इनको अपने पे लग रहा है तो मेरी गलती नहीं है, ये मेरी गलती नहीं है। दूसरी बात, आचार्य जी ने कहा झंडा डंडा कार्यालय बंद कर देनी चाहिए, बिल्कुल सही सलाह है। लेकिन आचार्य जी 2024 के चुनाव में लोकसभा में वायनाड में हमने देखा कांग्रेस के झंडे और डंडे दोनों गायब थे वायनाड में, सिर्फ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का झंडा और डंडा फहरा रहा था, याद है कि नहीं? और अभी अमीश जी के आप आपने कहा कि संविधान और आरक्षण का नैरेटिव, सच्चाई यही है, संविधान और आरक्षण का नैरेटिव फैला के दलितों का वोट ले लिया। समाजवादी पार्टी जो महादलित विरोधी है, जिसको उत्तर प्रदेश का दलित मर जाएगा कभी वोट नहीं करेगा, उसने दे दिया ये वोट कांग्रेस को वो दे रहा था। सच्चाई है ये बात कि कभी भी दलित समाज, वहां दलित समाज समाजवादी पार्टी को वोट नहीं देता है क्योंकि इन्होंने इतने अत्याचार किए। लेकिन संविधान आरक्षण का नैरेटिव फैला के ये वोट कांग्रेस की तरफ गया, Samajwadi को इसका लाभ मिला।
जी जी संजय संजय गुप्ता संजय Gupta on screen. Sanjay Gupta, बड़ा दिल बड़ा दिल की बात हो रही है, कांग्रेस बड़ा दिल दिखाएगी तो बड़ा दिल आपको आपको लगता नहीं आपके साथ भी दिखाना चाहिए?
सच्चाई
लेकिन आपका मामला तो उलझा रखा है पूरी तरह से।
देखिए अमीश देवगन जी, अगर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने अपने साथियों को आगे किया है तो इसका मतलब यह है कि उन्होंने अपने साथियों का सम्मान किया है, अपने गठबंधन के साथियों का सम्मान किया है। लेकिन बीजेपी आज ना सिर्फ अपने गठबंधन के साथियों को काट रही है बल्कि अपने नेताओं को भी बांट रही है। ये आज सम्मान ना सिर्फ अपने गठबंधन के साथियों को देना नहीं चाहते बल्कि अपनी पार्टियों के नेताओं को भी सम्मान नहीं करना चाहते। जिस तरह से कांग्रेस ने आज अपना बड़ा दिल दिखाया, इस तरह से ये अपने गठबंधन के साथियों को थोड़ा बड़ा दिल दिखाते तो आज हमारा गठबंधन टूटा हुआ ना होता। मतलब इन्हें इस बात का दर्द ज़्यादा है कि किस तरह से एक पॉलिटिकल पार्टी ने अपने गठबंधन के साथियों को किस तरह से आगे किया, जबकि इनकी पॉलिसी ये है कि किस तरह से अपने गठबंधन के साथियों को बांटा जाए और उनको काटा जाए।
लेकिन सूत्र तो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस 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 ने ही आपका पूरा मामला महाराष्ट्र में रोक रखा है।
जिस तरह से
वो बिल्कुल नहीं चाहते कि आप कांग्रेस से ज्यादा सीटों पर लड़े, क्योंकि कांग्रेस एक बड़ी पार्टी है, उसकी हैसियत बड़ी है, इसलिए वो चाहती है कि आप कम सीटों पर लड़े।
देखिए
अब क्योंकि कांग्रेस का जो बड़ा वोट बैंक है, मुसलमान वोट बैंक, ऐसा कांग्रेस के नेता कह रहे हैं, वो भी अगर उद्धव ठाकरे की पार्टी को वोट दे रहा है तो मतलब वो कांग्रेस का वोट शेयर है।
नहीं, महाराष्ट्र में हमारे साथ रहते थे ये शिवसेना तो 123 पे लड़ती थी, अभी तो कांग्रेस इन्हें 123 से ज्यादा दे रही है ना।
देखिए हमारा अपना वोट शेयर है और हम हाँ, और हम महाराष्ट्र में देखिए ये आज ये बहुत बोल चुके हैं, अब हमें बोलने भी नहीं देंगे। अब ये विपक्ष की बात को दबाएंगे।
नहीं नहीं, आप बताइए, एक बात बताइए, कितने कितनी सीटों पर लड़ रहे हो आज?
इतनी बार आधे घंटे से हम बैठे हैं, चार बार ये बोल चुके हैं।
आप 100 सीटों के लिए स्ट्रगल कर रहे हो महाराष्ट्र के अंदर, 100 सीटों के लिए। बीजेपी आपको 120 से ज्यादा सीटें देती थी लड़ने के लिए चुनाव में।
हमारा हमारा कोई स्ट्रगल नहीं है, हमारा आपसी गठबंधन, हमारा तालमेल बन चुका है और हम अपनी सीटों पर जित, जितनी मर्जी सीटों पर लड़े।
123, 123।
बाला साहब का एक ही, बाला साहब की एक इच्छा थी कि देश में प्रधानमंत्री बीजेपी का हो, मगर महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री शिवसेना का हो। और हमारा ये मामला बिल्कुल क्लियर है कि हमारा मुख्यमंत्री होगा। सीट कम होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता। सीटें तो इनकी महाराष्ट्र में अब भी ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा पाँच साल से 105 सीट पे जीते हुए हैं ये। क्या ये मुख्यमंत्री बना सके अपना पाँच साल में? क्या बिहार में ये अपना मुख्यमंत्री बना सके पाँच साल में? सीट ज़्यादा होने से कुछ नहीं होता, बड़ा दिल होना चाहिए, लेकिन बड़ा दिल आपका नहीं था, इसलिए महाराष्ट्र में बड़ी पार्टी होने के बावजूद भी आप सत्ता से बाहर हैं। आप, आपका मुख्यमंत्री नहीं है, मुख्यमंत्री आपका बिहार में भी नहीं है। अगर आपने अपने साथियों को सम्मान दिया होता, अगर अपने साथियों को इज्जत दी होती, तो साथी आपके साथ बटे ना होते और आज आपके साथ होते। तो अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी अपने साथियों को इज्जत दे रही है, सम्मान दे रही है, तो आपसे पच नहीं रहा, क्योंकि आप आज बांटने और काटने की राजनीति कर रहे हैं, ना सिर्फ अपने गठबंधन के साथियों को बल्कि अपने नेताओं को भी।
ओके, अजय आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक,
अमिश, अमिश बहुत कंफ्यूजन है भाई, मुझे समझ में नहीं आ रहा ये लोग कहना क्या चाह रहे हैं, करते क्या है। पहले बोला सीट सीट सीट, जब मैंने याद दिलाया कि भाई शिवसेना हमारे साथ थी तो 123 सीट लड़ती थी, तब चुप हो गए, कहे कि कोई और बात है।
आपकी समझ में आ ही नहीं सकता ये, क्योंकि आप बांटने और काटने की राजनीति करते हैं, आपकी समझ में आएगा ही नहीं, क्योंकि ये आपकी विचारधारा ही नहीं है कि अपने साथियों को सपोर्ट किया जाए।
एक मिनट, उसके बाद कहा दिल बड़ा रखना चाहिए, दिल बड़ा रखना चाहिए, सीटें ज्यादा हमारी तभी मुख्यमंत्री किसी और दल का, दिल हमारा बड़ा नहीं है।
कितनी सीटों पर लड़वा रहे हैं आप शिवसेना को, शिंदे गुट को 80 सीटों पर, जबकि बाला साहब के टाइम में हमने हमारा क्या फार्मूला था, 171 सीटों पर बाला साहब लड़ते थे, और आज कितनी कितनी बाला साहब का हमेशा से सपना रहा था मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में शिवसेना का होगा।
कहना क्या चाहता है बोलिए ना कि अपने लालच के कारण, अपने लालच के कारण प्री पोल अलायंस को छोड़ के धोखेबाज उद्धव ठाकरे ने खंजर भोंका एनडीए के, एनडीए की पीठ में। गद्दार दिया, गद्दारी तो आपने यहाँ की, और इसीलिए आज वहां पड़े हुए हैं कि 100 सीट के लिए तरसा रही है कांग्रेस पार्टी।
बाला साहब का हमेशा से, जब बाला साहब थे तो क्या आप 95 से 2000 के बीच में एक बार भी अपना मुख्यमंत्री बना पाए आप?
बाला साहब की आत्मा तो स्वर्ग से करा रही होगी कि मेरे आदर्शों को तिलांजलि दे दिया, कांग्रेस की गोद में बैठ गए। उस कांग्रेस के बहुत गए जिसके बारे में बाला साहब कहते थे कि मैं
संजय गुप्ता अपनी टर्न पे,
कांग्रेस
दुकान बंद कर
संजय गुप्ता अपनी टर्न पे।
के साथ गठबंधन बाला साहब ने बहुत बार किया।
दूंगा कांग्रेस के पास जाने के पहले। बाला साहब क्या कहते थे कि कांग्रेस की गोद में बैठने के पहले मैं दुकान में ताला लगा दूंगा शिवसेना के।
कांग्रेस नहीं, कांग्रेस क्या है, ये कोई देश विरोधी पार्टी है क्या? कांग्रेस, कांग्रेस इसी देश की पॉलिटिकल पार्टी है।
बाला साहब की तो आत्मा स्वर्ग से कराती होगी।
बाला साहब ने बहुत बार समर्थन किया है कांग्रेस को।
बाला साहब की सारी विचारधारा को त्याग दी। अरे सावरकर को गाली देने वाले के साथ गठबंधन कर रहे हो,
बाला साहब ने कितनी बार समर्थन किया? आप कहते हो कि बाला साहब कहते थे, बाला साहब कहते थे कि हम शिवसेना को कांग्रेस नहीं होने देंगे, तो कांग्रेस नहीं होने दे, देने कहा था।
बाल वीर सावरकर को गाली देने वाले पार्टी के साथ गठबंधन कर रहे हैं, यह अस्मिता है आपकी।
विलय नहीं किया हमने कांग्रेस के साथ, हमने कांग्रेस के साथ विलय नहीं किया है।
बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर आ रही है।
आप बार बार बोलते हैं कि
कांग्रेस के नेता अनीस अहमद, अनीस अहमद है कांग्रेस के नेता, वो कहते हैं मुसलमानों में बहुत ज्यादा गुस्सा है, हर चुनाव में निन्यानवे परसेंट मुसलमान कांग्रेस को ही वोट दिया है, उसके बावजूद कांग्रेस को, कांग्रेस ने उन्हें न्याय नहीं दिया है। मुसलमानों की वजह से सारे कांग्रेस के लोग चुनकर आते हैं लेकिन उनका फिर ध्यान नहीं रखते हैं। ये अनीस अहमद ने बोला है, उन्होंने एग्जैक्टली क्या कहा है आइए सुन लेते हैं। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता अनीस अहमद।
मुसलमानों में एक बहुत बड़ा रोष है। तो हर चुनाव में 99% से ज़्यादा मुसलमानों ने कांग्रेस को वोट दिया है और उसके बाद में भी कांग्रेस ने बराबर जो न्याय देना चाहिए वो न्याय नहीं दिया है और मुसलमानों के वोट की वजह से सारे कांग्रेस की सीट चुनकर आते हैं।
ये बहुत बड़ा बयान है अपने आप के अंदर। मैं सीधा मैं सीधा रिएक्शन लेता हूं भारतीय जनता पार्टी और आचार्य प्रमोद कृष्णम से। आचार्य प्रमोद कृष्णम, ये जो बयान है इसके मायने क्या है? क्योंकि विवेक भी कल मेरे कार्यक्रम में कह रहे थे कि मुसलमान वोट दें लेकिन वो दिखे ना, डायरेक्टली इनडायरेक्टली उनका ये कहना है वो दे, वोट देते रहे हमें लेकिन हमारे साथ ना दिखे।
देखिए अमित जी, पहली बात तो ये है कि अभी कुछ लोग हमारे साथी कह रहे थे ये बहुत बड़ा दिल दिखाया, ये पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है। भैया मेरे एक बात बताओ कि हम दुकान खोल रहे हैं और कहेंगे कि हम इस दुकान में सौदा नहीं रखेंगे, हम किसी भी ग्राहक को सामान नहीं देंगे। अगर हम हॉस्पिटल खोल रहे हैं, हम डॉक्टर की, तो कहेंगे हम मरीज नहीं देखेंगे। अरे जब पॉलिटिक्स कर रहे हो, पॉलिटिकल पार्टी आपने बना रखी है और आप चुनाव नहीं लड़ेंगे, आप कार्यकर्ताओं को टिकट नहीं देंगे, आप अपने कार्यकर्ताओं का सम्मान नहीं रखेंगे, तो फिर आप राजनीति क्यों कर रहे हैं?
गलत।
दूसरी बात यह, अगर इतना ही बड़ा दिल दिखाना तो इस कांग्रेस पार्टी को खत्म करो, मर्ज कर दो, समाजवादी में कर दो, टीएमसी में कर दो, या शरद पवार जी की पार्टी में कर दो। किस तरह की बातें हो रही हैं ये? दूसरा पॉइंट आया ये कि अभी आप जो मुझसे पूछ रहे हैं मुसलमानों वाली बात पे आनी, बिल्कुल सही बात है। कांग्रेस पार्टी वो पार्टी है जिस जिसमें आज आज की डेट में एक जमाने की कांग्रेस थी, महात्मा गांधी की कांग्रेस, उस समय हिंदू मुस्लिम सभी कांग्रेस का साथ देते थे, लेकिन आज तो कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने वो आलम कर दिया है, वो हालत कर दी है कि कांग्रेस पार्टी हिंदू का नाम लो तो विरोध करती है, सनातन का नाम लो तो विरोध करती है, जो सनातन को गाली दे उसका समर्थन करती है, जो सनातन को मिटाने की बात करे उसका समर्थन करती है, जो राम मंदिर का विरोध करे उसका समर्थन करती है, राम के निमंत्रण को ठुकराती है।
हाँ, जो सनातन के नाम पे वोट मांगे उसके साथ आप खड़े हैं। हाँ, जो राम मंदिर के नाम पे वोट मांगे, नौटंकी करे, उसका आप समर्थन करते हैं।
और कांग्रेस पार्टी का ये जो वामपंथीकरण किया है, ये तो ये ये तो ये तो ये तो विवेक श्रीवास्तव जैसे लोगों ने किया।
हाँ
ये कांग्रेस कांग्रेस नहीं रह गई है, ये कांग्रेस वामपंथ की एक जमात बन गई है।
हाँ हाँ, बिल्कुल किया है, बिल्कुल किया है।
ये कांग्रेस लेफ्ट पार्टी की और भारत तेरे टुकड़े होने, भारत तेरे टुकड़े होंगे, इसका नारा लगाने वालों का एक गैंग बन गया है।
और कांग्रेस बढ़ रही है, कांग्रेस बढ़ रही है आचार्य जी। <laughs>
तो ये कांग्रेस पर तो विवेक श्रीवास्तव की छाया पड़ गई है, और जहां विवेक श्रीवास्तव जी और उनकी पार्टी की छाया पड़ जाए वो कांग्रेस का खत्म होना सुनिश्चित है।
हाँ, आगे भी बोल दीजिए, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह भी बोल दीजिए। नहीं नहीं, पूरा नारा बोलिए।
और मैं समझता हूं ऐसी कांग्रेस को देश के हित में अगर ये कांग्रेस खत्म होती है तो ये अच्छी बात है। महात्मा गांधी की कांग्रेस देश के लिए ठीक थी, लेकिन राहुल गांधी की कांग्रेस देश के लिए खतरा है, तो इस कांग्रेस को मिटा देना ही ठीक है।
हाँ हाँ
और मैं समझता हूं कि जो ख्वाब, जो सपना, जो इच्छा, जो विलिंगनेस महात्मा गांधी ने दिखाई थी कि देश की आजादी के बाद कांग्रेस को खत्म हो जाना चाहिए, तो वो काम राहुल गांधी बड़ी अच्छी तरह से कर रहे हैं।
जी, बहुत अच्छी बात।
मैं बधाई देता हूं राहुल गांधी जी को कि एक सौ पचास साल की पुरानी पार्टी
अमीश जी जवाब ले लीजिए।
आप अब आप सुन लीजिए, अब आप
को खत्म करने का पुण्य का
अमीश
सुनिए।
काम वो कर रहे हैं।
जी,
ओके
नहीं नहीं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा बोले आचार्य जी।
बीजेपी तो बीजेपी बीजेपी में तो सारे दूसरे दल के ही नेता हैं, और अगर वो निकल गए तो बीजेपी में क्या बचेगा?
नहीं नहीं, सुनिए अब आचार्य जी, मेरी बात सुनिए। नहीं नहीं, कांग्रेस
विवेक विवेक
सुनिए सुनिए, अब आप आचार्य जी एक एक करके सुनिए। बड़ा गुस्सा आपके दिल में है और मैं इस गुस्से को समझ सकता हूं। आपने एक बड़ी भारी भूल करी जब आपने प्राण प्रतिष्ठा के लिए प्रधानमंत्री को बुलाया, कांग्रेस से नाते तोड़े। आज वो गलती आप दिल के अंदर फील कर रहे हैं जब कांग्रेस बढ़ रही है। लोकसभा के अंदर इसी वामपंथीकरण के कारण 45 से 100 की टैली पे पहुंच गए और आगे बढ़ेगी कांग्रेस, आप देखेंगे। और और बिल्कुल सेक्युलरिज्म सोशलिज्म के हिसाब से चलेंगे। और हां, हिंदू और मुसलमान के वोट पे नहीं मांगा जाएगा।
कमाल की बात है, तीसरी बार सत्ता में नहीं आई कांग्रेस पार्टी।
कोई बात नहीं सर, वोट सीटें बढ़ी है
तो अभी
अच्छा विवेक श्रीवास्तव जी,
ना, आगे बढ़
प्रियंका गांधी के
हिंदुओं
रहे हैं,
खिलाफ
को गाली देना
हमारा एजेंडा
आपने प्रियंका गांधी के
सेक्युलरिज्म है,
चलेगा।
खिलाफ मैदान में
इनके
राम मंदिर के निमंत्रण को ठुकराना
कैंडिडेट उतारा है ना आपने,
इनके कम्युनल बिलों को
सेक्युलरिज्म है, सनातन को मिटाने
प्रियंका गांधी वाड्रा के खिलाफ लेफ्ट ने
नहीं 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 सुनिए
की बात करना सेक्युलरिज्म है,
कैंडिडेट उतारा है ना।
सुनिए,
क्या हिंदुओं को गाली देना सेक्युलरिज्म है?
देखिए वो बड़ा पुराना पॉइंट है अमीश जी, नहीं नहीं एक एक करके बोल, देखिए वो बड़ा पुराना पॉइंट है।
सनातन धर्म को डर्टी डर्टी वर्ड कहना सेक्युलरिज्म है, सनातन को डेंगू मलेरिया कोढ़ कहना सेक्युलरिज्म है।
नहीं नहीं नहीं, कोई डर्टी नहीं। कांग्रेस सत्तर साल तक कांग्रेस और कम्युनिस्टों का वर्चस्व रहा है।
ये सेक्युलरिज्म की कौन सी व्याख्या है? ये सेक्युलरिज्म की कौन सी परिभाषा है?
आचार्य जी सुनिए, आप आप राजीव गांधी सुन लीजिए, आप राजीव नहीं नहीं, अब आप सुनना सीखिए जरा।
हिंदुओं की आस्था को ठुकराना, हिंदुओं को गाली देना सेक्युलरिज्म है। अगर ऐसा सेक्युलरिज्म आपके हिसाब से ये सेक्युलरिज्म है, तो ये सेक्युलरिज्म आपको मुबारक हो।
हाँ, क्यों सेकुलरिज्म बिल्कुल है। आप आप राजीव गांधी के समय से हैं।
इस देश की जनता ऐसे सेक्युलरिज्म को नहीं मानती है। इस देश की जनता उस सेक्युलरिज्म को मानती है जहां हिंदुओं का भी सम्मान हो, मुसलमानों का
अच्छा चलिए, अब आप क्रोध को छोड़ के मुझे तीस सेकंड दे दीजिए जरा, सेकंड दे
लेकिन आचार्य आचार्य
भी सम्मान हो।
दीजिए जरा,
जी, one on one, one on one, Acharya Pramod Krishnam and me,
लेकिन आपने और Congress party के
मुझे
no one else.
वर्तमान
तीस सेकंड दीजिए,
Acharya Pramod Krishnam, one on one, one on one hand Sanjay Gupta, Acharya Pramod Krishnam, ये ये चलिए अखिलेश यादव, अखिलेश यादव की पार्टी तो आचार्य प्रमोद कृष्णम,
नेतृत्व ने इस देश को धोखा दिया है। हिंदुओं की भावनाओं को ठुकरा करके, हिंदुओं की भावनाओं को चोट पहुंचा करके, राम का अपमान करके, सनातन को मिटाने की साजिश करके ये आपने पाप किया है। उस पाप की सजा आप और कांग्रेस भोगेंगे।
ओके आचार्य जी चलिए, अखिलेश यादव की पार्टी तो बड़ी पार्टी है उत्तर प्रदेश के अंदर, वहां कांग्रेस का सरेंडर हो गया, लेकिन उद्धव ठाकरे की पार्टी तो कांग्रेस से बड़ी नहीं है, वहां शरद राव पवार की पार्टी तो कांग्रेस से बड़ी नहीं है, वहां भी क्यों कांग्रेस को सेटबैक सहना पड़ रहा है महाराष्ट्र के अंदर भी? मतलब पचासी पचासी पचासी, कांग्रेस सबसे बड़ा दल है और कांग्रेस को वहां पर नुकसान सहना पड़ रहा है। ये दोनों टूटे हुए दल हैं, शरद राव पवार का भी और उद्धव ठाकरे जी का भी।
अमीश देवगन जी, अमीश देवगन जी, अमीश देवगन जी, सारी रीजनल पार्टियां ये समझ चुकी हैं कि राहुल गांधी जी को देश एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। राहुल गांधी जी का जो सनातन विरोधी रवैया है, राहुल गांधी जी का जो ये वामपंथीकरण है, भारत तेरे टुकड़े होने वाले लोगों को वो कांग्रेस में पद देंगे जो भारत के टुकड़े करने चाहते हैं, जो पाकिस्तान जिंदाबाद करते हैं, जो मोहम्मद अली जिन्ना के रास्ते पे चलते हैं, उन लोगों से अगर राहुल गांधी मिलेंगे तो देश की जनता उन्हें स्वीकार नहीं करेगी।
कन्हैया कुमार,
इस बात को जितने भी रीजनल पार्टी के नेता हैं वो समझ चुके हैं, इसीलिए उन्होंने कांग्रेस पार्टी को कांग्रेस की हैसियत दिखाने का फैसला ले लिया है।
ले, लेकिन डिस्पाइट this जी, लेकिन देखिए सं, संजय गुप्ता मेरे साथ, संजय गुप्ता कुछ कमेंट करना चाहते हैं। संजय गुप्ता, संजय गुप्ता,
हाँ
जवाब दे दूं।
देखिए, जो लोग सनातन के खिलाफ बोलते हैं या जो लोग ये कहते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, हम उनके साथ ना कभी थे, ना हैं और ना कभी होंगे। और ये BJP केंद्र में है, ये क्या करेगी उनके खिलाफ?
अरे कन्हैया कुमार, कन्हैया कुमार तो कांग्रेस में ही है, हो सकता है स्टार प्रचारक भी हो महाराष्ट्र के अंदर प्रचार करने के लिए आएंगे।
ये उनके साथ
आदित्य ठाकरे का क्या करेंगे आप लोग वर्ली में?
हम उन लोगों के साथ नहीं है, ना हमें, हम उन लोगों के ना साथ थे, ना हैं और ना कभी होंगे। और इस तरह की विचारधारा रखने वाले जो इस तरह की विचारधारा रखते हैं, ऐसे नेता तो ऐसे ऐसी पॉलिटिकल पार्टियों के साथ तो इन्होंने भी गठबंधन किया है कई बार। क्या एनसीपी के साथ इन्होंने गठबंधन नहीं कर रखा? क्या अजीत, क्या बिहार में नीतीश कुमार के साथ इन्होंने गठबंधन नहीं किया था? क्या तीस साल तक इनका पीडीपी के साथ गठबंधन नहीं रहा था? ऐसी बहुत सी पॉलिटिकल पार्टियां हैं जो इस तरह के नारे देती हैं, इस तरह की बात करती हैं, जिनके साथ आज भी बीजेपी का गठबंधन है, लेकिन किसी के साथ गठबंधन होने से उसकी पार्टी में विलय नहीं होता। अपनी विचारधारा अपनी विचारधारा रहती है। और ये केंद्र में बैठे हुए क्या करेंगे? ये ये क्या सिर्फ गाल बजाएंगे यहाँ बैठकर कि ये देखो सनातन को गाली दे रहा है, कि ये देखो देश भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये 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 बोल रहा है, ये सिर्फ ये उसको बोलेंगे, एक्शन क्या लेंगे? क्या हमने रोका इनको इस तरह के लोगों के खिलाफ एक्शन लेने के लिए? क्या करेंगे ये? क्या सिर्फ गाल बजाएंगे बैठ करके? मुझे बताइए आप, क्या एक्शन लिया इन्होंने केंद्र में सरकार में रहते हुए?
ओके, अच्छा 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 आचार्य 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 प्रमोद कृष्णम, आचार्य प्रमोद कृष्णम दस सेकेंड।
मिस्टर मिस्टर ओवैसी ने कहा पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दीजिए, आप फिर हम दिखा दें, क्या एक्शन लिया इन्होंने? आज भी वो उनकी पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर्ड है, आज भी वो इस देश में है।
ओके ओके ओके, एक, अच्छा एक सेकेंड आचार्य जी, आचार्य जी दस सेकेंड, आचार्य एक सेकेंड, और संजय गुप्ता शांत, Acharya Pramod Krishnam twenty second, then doctor Ajay Alok.
अरे भाई, जो कांग्रेस पार्टी ने जो फैसला उत्तर प्रदेश में लिया है उसे गठबंधन नहीं कहते, उसे समर्पण कहते हैं, उसे बेवकूफी कहते हैं, उसे अकल का दिवालियापन कहते हैं, उसे अकल का दिवालियापन कहते हैं गुप्ता जी।
सपोर्ट कहते हैं उसे, अपनी अपने साथी को सपोर्ट करना कहते हैं जो बीजेपी को नहीं आता। सपोर्ट कहते हैं उसे आचार्य जी, अपने साथी को सपोर्ट करना आपको पच नहीं रहा, क्योंकि आप आज उन लोगों का समर्थन कर रहे हैं जो अपने साथियों को समर्थन करते ही नहीं, जो उनको सपोर्ट करते ही नहीं।
चलिए चलिए चलिए, रिजल्ट आ जाएगा।
मतलब आप उन लोगों को सपोर्ट करना चाहते हैं, किस तरह से अपने गठबंधन के साथियों को नीचा दिखाया जाता है, ये ये सपोर्ट करना चाहते हैं आप।
अच्छा सुनिए, आप आप सुनिए, आप सुनिए, उपचुनाव का जब रिजल्ट आएगा, अमीश देवगन मैं एक बात और कह के अपनी बात को खत्म करूंगा, एक बात कह के अपनी बात को खत्म करूंगा कि जिस जिस फायदे को देखते हुए अखिलेश यादव जी ने ये काम करवाया है राहुल गांधी जी से और राहुल गांधी ने किया है, उसका फायदा समाजवादी पार्टी को नहीं मिलेगा।
Okay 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 okay, Sanjay Gupta शांत, संजय गुप्ता का ऑडियो डाउन। आचार्य आचार्य जी दस सेकेंड, दस सेकेंड
अनुराग भदौरिया जी से कहना चाहता हूं, खुश ना हो, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का एक ऐसा बहुत बड़ा सेक्टर है, ऐसा कांग्रेस का समर्थक जो सेक्टर है वो ये है कि अगर कांग्रेस पार्टी का निशान वहां नहीं होगा तो वो वोट बीजेपी को ट्रांसफर होगा, वो वोट समाजवादी पार्टी को नहीं जाएगा। अमीश देवगन, ये मेरी बात को याद रखना, उपचुनावों का जब रिजल्ट आएगा तो मुझे जरूर बुलाना।
जी, बिल्कुल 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 बुलाएंगे।
मैक्सिमम सीटों पर भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
ओके ओके, और अब वक्त है एक बड़ी खबर का, ब्रेकिंग स्टोरी का। केशव प्रसाद मौर्य का बड़ा बयान आया है, केशव प्रसाद मौर्य का बड़ा स्टेटमेंट आया है। यूपी की डिप्टी सीएम है केशव प्रसाद मौर्य। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि कांग्रेस पर उन्होंने अटैक करा है और कांग्रेस पे बड़ा हमला बोला है। यूपी में कांग्रेस एसपी गठबंधन खटाई में पड़ गया है। इसके बाद दोनों का जहाज डूबने में कोई अब कोई नहीं इसको रोक सकता, यह कहा के केपी मौर्य ने। जम्मू कश्मीर में कांग्रेस को नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ठेका ठेंगा दिखाया और अब सपा ने भी ठेंगा दिखा दिया है। अनुराग भदौरिया।
जी देखिए, दरअसल में वो अपने दलों के बारे में कह रहे हैं, निषाद पार्टी के बारे में कह रहे हैं, राजभर जी के बारे में कह रहे हैं, अपना दल के बारे में कह रहे हैं। ये जो उनका दर्द है वो अपने जो सहयोगी दल उनके बारे में कह रहे हैं कि भाई देखो, भारतीय जनता पार्टी ने उनको ठेंगा दिखा दिया। चार दिन तक आपने देखा पड़े रहे निषाद दल के नेता और मांग करते रहे कि मुझे कम से कम दो सीटें तो दो ही चार नहीं दे रहे, तो नहीं मिली ना उन्हें, तो नहीं मिली तो क्या करें, तो हमारे नाम लेके कहे अपने सहयोगी दल को रहें। दूसरी बात देखिए, उत्तर प्रदेश के अंदर में मैंने फिर बोला मजबूत गठबंधन है, मिलकर हम लड़ेंगे, नौ की नौ सीटों पर हम जीतने जा रहे हैं।
ठीक है, आपने अपनी बात को रखा। Okay okay okay, doctor Ajay Alok, doctor Ajay Alok, doctor Ajay Alok, वो वेट कर रहे थे काफी देर से।
इनके पास तो कैंडिडेट भी नहीं थे, इन, इनके पास तो कैंडिडेट भी नहीं थे, अब तो, अब, अब तो कैंडिडेट।
डॉक्टर अजय आलोक।
देखिए, आपके डिबेट पे अमीश आपने ध्यान नहीं दिया। विवेक श्रीवास्तव ने बहुत बड़ी बात बोली जो इस देश की ब्रॉडर स्पेक्ट्रम राजनीति में समझना चाहिए। उन्होंने कहा जब से कांग्रेस का लेफ्टीकरण हुआ तब से कांग्रेस 45 से निन्यानवे पे आ गई। अब इसका मतलब समझिए आप, हम कहते थे कि वही जैसे आचार्य जी ने कहा कि ये लेफ्ट कांग्रेस हो गई है, ये माओवादी और मुसलमानवादी कांग्रेस है। कांग्रेस का नाम बदल देना चाहिए, माओवादी एंड मुसलमानवादी कांग्रेस। और ये अभी मैं नहीं कह रहा हूँ, ये खुद अभी विवेक श्रीवास्तव जैसे लोग मान रहे हैं।
जी जी,
तो इसीलिए भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, ये सब विचारधारा की जगह कांग्रेस बना रही है देश में। और यही कारण है कि इस बार भी प्रियंका गांधी के नामांकन में आपको एक भी कांग्रेस का झंडा नहीं लिखा, मुस्लिम लीग का झंडा दिखा।
मुस्लिम लीग के झंडे लेके।
और दलित वलित का अध्यक्ष का इज्जत की बात छोड़ दीजिए, वो दो हजार, हाँ, 2008 से ही चल रहा है ये।
क्या क्या आपको लगता है ये जो कांग्रेस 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 सपा उद्धव ठाकरे की शिवसेना मुस्लिम वोट की लड़ाई लड़ रही है? अनुराग भदौरिया, टेन सेकेंड्स।
देखिए भारतीय जनता पार्टी, देखिए भारतीय जनता पार्टी इस तरह का माहौल बनाना चाहती है क्योंकि उसको नफरत की राजनीति सूट करती है ना। हम तो राष्ट्र की बात करते हैं, सब हमारे हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अगड़ा पिछड़ा सब एक है, हम सब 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 भारतीय हैं।
तो अबू आजमी तो मुसलमान की बात कर रहे थे महाराष्ट्र की रैली में अखिलेश जी के सामने। अबू आजमी ने क्या स्टेटमेंट दिया?
और मैं कह रहा हूं सब, अब मैंने क्या बोला, मैं
अबू आजमी ने क्या स्टेटमेंट दिया? अबू आजमी ने
अबू आजमी कहते हैं 2 से
सुन तो लीजिए, अरे
क्या स्टेटमेंट दिया?
8 मुसलमान एमएलए दे दो, कोई मुसलमान कौम को छू नहीं पाएगा।
सुन तो लीजिए, अरे भारतीय जनता अरे मेरी बात ही नहीं सुनते, हल्ला मचाने लगे। अब वही तो दिक्कत है,
हल्ला नहीं
2 से 8 मुसलमान
भारतीय जनता पार्टी
मचाने लगे,
एमएलए कर दो हमारे,
सिर्फ और सिर्फ समाज के
बोलते क्या और
कौम के लिए
अंदर में डिवाइड
करते क्या हो आप लोग।
जान दे दूंगा।
एंड रूल करना चाहती है, जो चलेगा नहीं। हम सब एक हैं और मिलकर चुनाव लड़ेंगे, हिंदू
नहीं, एक सेकंड, कमाल की एक
ये हरा कुर्ता पहन के
मुस्लिम सिख ईसाई
कमाल का एक ही कारण है ये,
रोज क्यों बैठते हैं, किसके लिए
अगड़ा पिछड़ा कितना
कमाल
बैठते हैं
भी बांट
का एक ही
श्रेणी से?
लो कोई नहीं बटेगा, कोई नहीं बटेगा, हिंदुस्तान एक रहेगा
कारण है ये। अरे बांट
एक एक, एक हरा कुर्ता पहन के रोज क्यों
और हिंदुस्तान मिलकर लड़ेगा,
मतलब कमाल है, पिछड़ा,
बैठते हैं टीवी पे?
भारतीय जनता पार्टी को हराएगा।
अति पिछड़ा, दलित, महादलित, कितना बटेगा और कितना बांटेंगे और?
<laughs> ये ये लड़ाने का काम करते हैं। हम पीडीए का पिछड़ा पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक आदि आबादी पिछड़े अगड़े हम सब एक हैं और सब मिलकर भारतीय जनता पार्टी को
अरे
जी जी जी,
हराएंगे, भारतीय
किसी से कोई मतलब नहीं है
एक सेकंड ऑडियो डाउन करिए
जनता पार्टी को।
आपको।
अनुराग का, अनुराग का ऑडियो डाउन करिए। लेकिन अबू आजमी ने क्या बोला? अबू आजमी की बात के ऊपर संजय गुप्ता आप क्या कहना चाहते हैं कि अभी दो मुसलमान विधायक हैं, अगर सात आठ आ जाएंगे तो देखता हूं कौन माई का लाल है जो मुसलमानों को छू पाए।
देखिए, हम इस तरह के किसी भी बयान का समर्थन नहीं करते और ये बेसिर पैर का एक बयान है जिसका हम खंडन करते हैं। और हमारी अपनी वोट बैंक था, हमारी अपनी विचारधारा थी।
बेसिर पैर का बयान है ना, तो अनुराग भदौरिया आपके नेता बेसिर पैर का बयान देते क्यों हैं? अनुराग भदौरिया बताइए, बेसिर पैर का बयान क्यों देते हैं आपके नेता?
देखिए भा, देखिए भारतीय जनता देखिए भारतीय जनता पार्टी के नेता बेसिर पैर का जब यहाँ पे जवाब देते हैं और
अरे आपके आपके नेता तो
क्या
बयान देते हैं।
कह रहे
किस तरह का
बीमारी हो गई
हैं वो।
देते हैं?
भाजपा जपने की?
बटोगे तो कटोगे, बटोगे तो कटोगे, ये किसका बयान था?
चलिए चलिए आप रुकूंगा एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार एक बिग स्टोरी, एक बड़ी खबर आपका इंतजार कर रही है। देखते रहिए व्यूअर्स CNBC Awaaz पे टक्कर का आज का बेहद खास एडिशन। वेलकम बैक व्यूअर्स, देख रहे हैं आप CNBC Awaaz पे टक्कर का आज का एडिशन। कांग्रेस पार्टी से जुड़ा एक वीडियो इस समय बहुत वायरल है। जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो कह रहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का घोर अपमान किया गया है। बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी आरोप लगा रही है कि कांग्रेस की फर्स्ट फैमिली यानी गांधी परिवार ने इसलिए खड़गे जैसे बुजुर्ग नेता का की घोर बेइज्जती करी क्योंकि वो दलित समाज से आते हैं, ऐसा बीजेपी कह रही है। ये वीडियो उस वक्त का है जब प्रियंका वाड्रा केरल की वायनाड सीट से अपना नॉमिनेशन दाखिल करने के लिए पहुंची थी। बीजेपी नेता अमित मालवीय ने यह वीडियो शेयर करते हुए दावा कर दिया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे को प्रियंका गांधी के नॉमिनेशन के वक्त कमरे से बाहर रखा गया था। अमित मालवीय ने यह भी आरोप लगाया कि कांग्रेस आरक्षण को खत्म करके सभी दलितों का यही हाल करना चाहती है। लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि गांधी परिवार के ऊपर पार्टी के अध्यक्ष को अपमानित करने का आरोप लगा हो। लोकसभा चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सीताराम केसरी का मुद्दा उठाया था और इतिहास गवाह है कि सीताराम केसरी को पार्टी ऑफिस से उठाकर बाहर फेंक दिया गया था। इस दौरान उनकी धोती तक खुल गई थी। सीताराम केसरी उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कांग्रेस लोकसभा चुनाव में एक सौ इकतालीस सीटों पर सिमट गई, लेकिन अध्यक्ष होने के नाते पार्टी की हार का ठीकरा सीताराम केसरी के माथे मरने की तैयारी शुरू हो गई। याद करिए, 45 सीटों पर भी कांग्रेस आई, राहुल गांधी अध्यक्ष थे। चौवन सीटों पर भी कांग्रेस आई, राहुल गांधी अध्यक्ष थे, लेकिन उनको किसी ने बाहर नहीं किया। लेकिन सीताराम केसरी की धोती खोल दी गई थी और ये सत्य के तथ्य है। कहा जाता है कि तब ऊपर से निर्देश मिलने के बाद सीताराम केसरी को कंधे पर उठाकर पार्टी दफ्तर से बाहर फेंक दिया गया था, निकाला नहीं गया था, फेंक दिया गया था। इसके बाद सोनिया गांधी पार्टी की अध्यक्ष बनाई गई और बाकी सबके सामने। इससे पहले 1950 में सरदार पटेल के समर्थन से पुरुषोत्तम दास टंडन ने पंडित नेहरू के पसंदीदा उम्मीदवार आचार्य कृपलानी को हराया था, लेकिन माना जाता है कि दबाव के चलते पुरुषोत्तम दास टंडन को भी अपना पद छोड़ना पड़ा था। कांग्रेस पे ऐसे ही आरोप पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव को लेकर भी लगाए जाते हैं। कहा जाता है कि पीवी नरसिम्हा राव का पार्थिव शरीर पार्टी के मुख्यालय में रखने नहीं दिया गया था और संजय बारू ने अपनी बकायदा अपनी किताब में इसका जिक्र किया है। इसके पीछे अहमद पटेल थे जिन्होंने उनका पार्थिव शरीर नहीं रखने दिया था कांग्रेस के दफ्तर में, क्योंकि सोनिया गांधी ऐसा नहीं चाहती थी। तो ये थे कुछ हार्ड फैक्ट्स। तो फिलहाल टक्कर के आज के एडिशन में इतना ही। उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको जरूर जरूर पसंद आया होगा। नमस्कार, शुभरात्रि, गुड नाइट।